दोस्तों स्वागत है आपका daily current affairs की क्लास में और आज हम क्लास में देखने वाले हैं 1 जनवरी 2024 का जो Current Affairs है उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। और ये 5 से 10 मिनट की क्लास आपके जो है तैयारी के अंदर बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रहने वाली है, क्योंकि हम यहाँ पर daily current affairs करके और daily current affairs को कंप्लीट करके हम लास्ट में, महीने के लास्ट में जो है पूरे मंथ की Current Affairs करेंगे और उसकी जो है आपकी मैराथन डाल दी जाएगी इसी चैनल पर। और आपको पता है कि हर एग्जाम के अंदर Current Affairs का जो पार्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो चुका है और Current Affairs जिसका अच्छा है सिलेक्शन भी उसी का होता है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं एक बार 1 जनवरी 2024 के जो Current Affairs है उसके बारे में। और दोस्तों जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चलो हम बात करते हैं। और इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram चैनल है Government Guru 2.0, उस पर आपको Telegram पे पीडीएफ मिल जाएगी और उसके बाद जो है आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं और अपने पास सेव रख सकते हैं। चलो शुरू करते हैं दोस्तों। हाल ही में चर्चा में रहे ड्रिलिंग जहाज, ड्रिलिंग जहाज मैंगजियांग का संबंध किससे? देखो नाम से समझ में आ रहा होगा मैंगजियांग है ना, तो चाइना से इसका संबंध है। और चाइना में ये एक ड्रिलिंग जहाज है। ड्रिलिंग मतलब जो खुदाई करता है समुद्र के अंदर जो है खुदाई करता है, ड्रिल करता है, उसके बारे में जो है ये मेगजियांग जहाज का नाम है। और हम बात करें चीन की, तो चीन की राजधानी है बीजिंग। यहाँ की मुद्रा की बात करें हम वो है युआन। और चीन का शोक जो है हांगो नदी है, हांगो ये नदी है एक, हांगो नदी को चीन का शोक कहा जाता है। और एशिया की सबसे लंबी नदी की हम बात करें तो दोस्तों एशिया की सबसे लंबी नदी है यांगटी सिक्यांग। यांगटी सिक्यांग नदी जो चीन के अंदर है, जो कि एशिया की सबसे लंबी नदी मानी जाती है। हम बात करें कि सियाल, सियाल, सीमा और नीफे, आपको पता होगा कि पृथ्वी की आंतरिक जब खुदाई होती है, जब ड्रिल होती है, तो जो परत दर परत जो हमें जो तीन परतें मिलती है, एक तो सियाल, सीमा और नीफे। तो सबसे ऊपरी परत होती है सियाल, सबसे उसके बीच में मध्यवर्ती परत होती है सीमा, है ना, सीमा, और ये सीमा हैदर नहीं है, ठीक है, इसका मैं बताता हूँ अभी। नीफे, नीफे जो बिल्कुल आंतरिक भाग में मिलती है, पृथ्वी को जो हम खोदेंगे ना, है ना, तुम फावड़ी लेके मत खोद देने लग जाना, ऐसे नहीं मिलेगी आपको, ड्रिलिंग होती है। तो सियाल एस आई और ए एल है ना, तो इससे मिलके जो सियाल बना है, इसका शॉर्ट नेम एक तरह से दे रखा है। तो एस आई का मतलब है सिलिकॉन और एल्यूमिनियम मिलता है आपको ऊपरी परत पे सियाल पर। उसके बाद हम बात करते हैं S I plus M A मतलब सीमा, तो यहाँ पे सिलिकॉन और मैग्नीशियम के जो है पदार्थ पाए जाते हैं। उसके बाद हम बात करें निकिल और आपके फेरस, नीफे, निकिल और फेरस। तो इस तरह से जो है पृथ्वी की जो परत दर परत, परत दर परत खुदाई होती है, तो वहां पे जो आपके सियाल, सीमा, नीफे ऐसी परत मिलती है। और यहाँ सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, तो सियाल उसके और अंदर खुदाई खुदाई करते हैं तो सीमा, सिलिकॉन और मैग्नीशियम की परतें पाई जाती है। और उसके बाद हम नीचे नीचे जो पृथ्वी का जो केंद्र आ जाता है वह होते हैं नीफे, जो निकिल और फेरस जो है वहां पे पाया जाता है। अब आगे चलते हैं, बात करते हैं कि हाल ही में किस देश ने ब्रिक्स में शामिल न होने की घोषणा की है। दोस्तों ब्रिक्स में शामिल नहीं होने की घोषणा किसने की है? तो दोस्तों वो है देश अर्जेंटीना। अर्जेंटीना को अभी ब्रिक्स जो है हमारी कंट्री है उस ग्रुप में शामिल करने की बात कही थी, लेकिन अर्जेंटीना ने मना कर दिया है इस बारे में। तो ब्रिक्स की हम बात करें कि ब्रिक्स क्या है, एक संकल्पना है जो जिम और नील द्वारा दी गई थी, है ना, जिम और नील द्वारा ये दी गई थी। और नया देश 2010 में साउथ अफ्रीका इसमें जुड़ा था। इसमें बी का मतलब हो गया दोस्तों ब्राजील, आर का मतलब हो गया रसिया, आई का मतलब हो गया इंडिया और सी का मतलब हो गया चाइना और एस का मतलब हो गया साउथ अफ्रीका। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, इसमें हो गया ब्राजील, फिर हम बात करें रसिया जिसे हम रूस कहते हैं, उसके बाद आई से हो गया आपके इंडिया भारत, ठीक है, और सी से हो गया चीन और एस से हो गया आपके साउथ अफ्रीका। तो साउथ अफ्रीका जो है सबसे नया देश इसमें शामिल हुआ है, वो हुआ था 2010 में। इसकी जो पहली बैठक हुई थी ब्रिक्स की वो हुई थी आपकी ये के येकातेरिनबर्ग रूस के अंदर हुई थी। और इसकी जो पंद्रहवीं जो बैठक हुई थी वो हुई थी साउथ अफ्रीका में। और साउथ अफ्रीका में जब बैठक हुई थी 2010 में तभी इसको इसके अंदर साउथ अफ्रीका को शामिल किया गया था, ठीक है। एससीओ का नया सदस्य कौन बना है? एससीओ आपको ध्यान होगा कि एससीओ क्या है। एससीओ है दोस्तों शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, संघाई सहयोग संगठन, ये जो है ईरान इसमें जो है नया सदस्य शामिल हुआ है, ठीक है, ईरान इसका नया सदस्य बना है। और हम बात करें कि आसियान में भी, आसियान आपको पता है कि आसियान जो है पूर्वी दक्षिणी पूर्वी एशियाई देशों का एक संगठन है। इसमें नया सदस्य कौन बना है, वो है दोस्तों तिमोर लेस्ते, इसमें नया सदस्य बना है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा कि आपके ब्रिक्स में कौन शामिल नहीं हो रहा, अर्जेंटीना, ठीक है। अब ऐसे पूछा जा सकता है कि एससीओ में कौन सा नया संगठन, कौन सा नया देश शामिल हुआ है, तो वो है दोस्तों ईरान। और आसियान में कौन सा नया देश शामिल हुआ है, वो है तिमोर लेस्ते, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। आगे चलने के बाद हम देखते हैं कि हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है। सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है, तो डॉक्टर अरविंद पनगड़िया जो है आपके सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं, जो कि नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष थे। दोस्तों नीति आयोग क्या है कि योजना आयोग को जो है समाप्त करके जो है नीति आयोग लाया गया है और इसके जो पहले उपाध्यक्ष थे वो है अरविंद पनगड़िया साहब। तो अरविंद पनगड़िया साहब को सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष भी चुना गया है। और अनुच्छेद ये 280 वित्त आयोग क्या है, एक संवैधानिक संस्था है। क्या है दोस्तों, संवैधानिक संस्था है। और संवैधानिक संस्था का आपको पता है कि क्या होती है संवैधानिक संस्था, मतलब जिसका संविधान में उल्लेख है, संविधान के अनुच्छेद में उल्लेख है। और अनुच्छेद 280 के अंदर जो है वित्त आयोग का अध्यक्ष है का जो है वित्त आयोग का जो गठन की बात की गई है, इसके जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष वो है डॉक्टर अरविंद पनगड़िया। अब दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे जो है एन के सिंह, एन के सिंह, निर्मल कुमार सिंह, ठीक है। सोलह वित्त आयोग के सचिव के रूप में हम बात करें तो ऋत्विक रंजनम पांडे वित्त आयोग के सचिव के बारे में। अगर पेपर का लेवल सामान्य होता है तो पूछा जाएगा कि वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष, सीधा सा क्वेश्चन आएगा, तो वहां हमको टिक करके आना है डॉक्टर अरविंद पनगड़िया। उसके बाद हम बात करें कि सोलहवें वित्त आयोग के सचिव के बारे में पूछा जाए, इसका मतलब पेपर का स्टैंडर्ड थोड़ा अच्छा है, तो वहां पे सचिव का नाम आएगा ऋत्विक रंजनम पांडे, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी नीति आयोग के बारे में कि नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन रहे हैं, अरविंद पनगड़िया साहब। केंद्रीय सूचना आयुक्त, केंद्रीय सूचना आयोग आपको पता है कि जैसे आरटीआई जो होती है, आरटीआई है ना, आरटीआई लगाते हैं राजस्थान, ये जो हम बात करें आरटीआई है ना, आरटीआई जो लगाई जाती है, जो आरटीआई के अंदर हम बात करें कि आरटीआई जो आपके राजस्थान में होता है मुख्य सूचना आयुक्त, ठीक है। अब राज्य के सूचना मुख्य, राज्य का जो मुख्य सूचना आयुक्त होता है वो होता है एक तो, एक होता है केंद्र में सूचना आयुक्त, तो केंद्र के जो सूचना आयुक्त हैं वो है हीरालाल सामरिया। कौन है दोस्तों? हीरालाल सामरिया साहब। उसके बाद हम बात करें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना की, हम बात करें कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना हुई थी 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में। 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना हुई थी दोस्तों। उसके बाद हम आगे चलते हैं तो देखते हैं कि हाल ही में 100 अरब डॉलर की संपत्ति वाली दुनिया की पहली महिला कौन है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, 100 अरब डॉलर वाली दुनिया की पहली महिला, पहली महिला की हम बात करें तो वो है फ्रांसवा बेटनकॉट मेयर्स, जो कि फ्रांस की है। फ्रांसवा से फ्रांस, फ्रांसवा से फ्रांस, फ्रांसवा से फ्रांस, है ना, बेटनकॉट मेयर्स, ठीक है। तो दुनिया की सबसे बड़ी कॉस्मेटिक कंपनी है लॉरियल। लॉरियल देखा होगा आपने, ऐश्वर्या राय जो ऐड करती है काजल का, लिपस्टिक का, लॉरियल, लॉरियल शैम्पू का। तो लॉरियल जो कंपनी है उसकी जो है आपके जो निदेशक हैं उनका नाम है फ्रांसवा बेटनकॉट मेयर्स। इनकी जो कंपनी है लॉरियल, ये जो कि 100 अरब डॉलर की संपत्ति रखने वाली एकमात्र महिला है, पहली महिला है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें कि गीतिका कौल, गीतिका कौल ये महिला है। गीतिका कौल कौन है? तो हम बात करें सियाचिन जो, जो ग्लेशियर है वहां पर तैनात फर्स्ट महिला मेडिकल ऑफिसर है, उनका नाम है गीतिका कौल। सियाचिन दोस्तों, सियाचिन में तैनात फर्स्ट महिला मेडिकल ऑफिसर का नाम है गीतिका कौल। अरुंधति रॉय की हम बात करें तो यूरोपियन निबंध पुरस्कार इनको अरुंधति रॉय को मिला है। थोड़ा सा यहाँ पे साफ कर लेते हैं अपन। अरुंधति रॉय को यूरोपियन निबंध पुरस्कार से नवाजा गया है, यूरोपियन निबंध पुरस्कार से नवाजा गया है अरुंधति रॉय को, ठीक है।
हम हम बात करें गीतांजलि, गीतांजलि को जो है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से नवाजा गया है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 से गीतांजलि को नवाजा गया है। और अरुंधति रॉय को यूरोपीय निबंध पुरस्कार, दोस्तों यहां से क्वेश्चन आ सकता है कि यूरोपीय निबंध पुरस्कार किसको मिला है, तो दोस्तों वो मिला है आपके अरुंधति रॉय को। अब हम बात करें कि पीएम मोदी ने बीएपीएस हिंदू मंदिर का उद्घाटन कहाँ करेंगे। बीएपीएस हिंदू मंदिर, दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा कि हिंदू मंदिर का उद्घाटन कहाँ करेंगे, तो वो करेंगे आपके अबू धाबी के अंदर। कहाँ पे करेंगे दोस्तों? अबू धाबी के अंदर करेंगे। इसकी जो शुरुआत है, मतलब इसका उद्घाटन है वो 14 फरवरी, मतलब आप ध्यान रखो वैलेंटाइन डे के दिन। याद करने का तरीका है कि वैलेंटाइन डे के दिन जो है आपके 14 फरवरी 2024 को अबू धाबी के अंदर बीएपीएस हिंदू मंदिर, दोस्तों हिंदू मंदिर अबू धाबी, अबू धाबी यूएई के अंदर जो है आपके मंदिर का उद्घाटन कौन करेंगे? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। मस्कट इसकी जो राजधानी है किसकी? यूएई अबू धाबी की। मस्कट जो है ओमान की राजधानी है। मस्कट किसकी राजधानी है? ओमान की राजधानी है। और मंडला मेला केरल के सबरीमाला मंदिर में आयोजित होता है। दोस्तों अलग से फैक्ट याद रख लेना, मंडला मेला कहाँ आयोजित होता है? तो मंडला मेला आपके आयोजित होता है सबरीमाला मंदिर केरल के अंदर। स्वर्वेद महामंदिर, ये आपको मैंने कल भी बताया था कि कहाँ ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, क्योंकि अभी मंदिर अयोध्या मंदिर का जो है आपको पता है कि 22 जनवरी को जो है इसकी ओपनिंग होगी। तो अयोध्या मंदिर के साथ साथ यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं अदर मंदिर के, तो अदर मंदिर के पूछे जाते हैं कि पूछे जा सकते हैं, तो ये ध्यान रखना सर्ववेद मंदिर महामंदिर जो है आपके वाराणसी के अंदर है दोस्तों, यूपी के अंदर ही। और हम आगे देखते हैं कि भारत के बाहर दूसरा सबसे बड़ा मंदिर न्यू जर्सी, न्यू जर्सी के अंदर है। न्यू जर्सी मतलब न्यू जर्सी एक सिटी का नाम है यूएसए अमेरिका के अंदर। तो भारत के बाहर दूसरा सबसे बड़ा मंदिर न्यू जर्सी के अंदर है। और पहला जो है दूसरा सबसे बड़ा मंदिर भारत के बाहर कौन सा है? ओंकार वाट का मंदिर है, जो कि आप मेरे को कमेंट में बताओगे कहां पर स्थित है, ठीक है। एलोरा कैलाश मंदिर महाराष्ट्र के अंदर है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट आपका स्वर्वेद महामंदिर वाला इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम बात करते हैं कि हाल ही में महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन कहाँ हुआ है? महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, दोस्तों आपको ध्यान होगा कि अयोध्या जो एयरपोर्ट है उसका नाम चेंज करके महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया है। तो दोस्तों अयोध्या यूपी में, जो कि अभी मैं बता रहा था आपको, राम मंदिर का उद्घाटन जो है आपके 22 जनवरी को जो है सार्वजनिक रूप से खुल जाएगा वो मंदिर सभी जनता के लिए, आप वहां पे दर्शन कर सकते हो। तो अयोध्या जो एयरपोर्ट है उसका नाम चेंज करके महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया। विश्व का सबसे बड़ा खूबसूरत एयरपोर्ट की हम बात करें तो वो है कैंप गोड़ा का। खूबसूरत एयरपोर्ट कैंप गोड़ा का है जो कि बेंगलुरु में है। कैंप गोड़ा का जो एयरपोर्ट है, कैंप गोड़ा का जो एयरपोर्ट है दोस्तों बहुत खूबसूरत है, बहुत ही शानदार नज़ारा देखने को मिलता है जब भी रनवे पे प्लेन चढ़ता है या उतरता है, टेक ऑफ होता है या लैंड होता है। गोपीनाथ बारदोलाई एयरपोर्ट जो है, हम बात करेंगे गोपीनाथ बारदोलाई को आधुनिक असम का जनक कहा जाता है, तो इनके नाम पे एयरपोर्ट बना हुआ है। तो दोस्तों असम के अंदर ही होगा, सीधी सी बात है। आगे हम बात करते हैं वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट तो वो है दोस्तों आपके अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर जो है आपके वीर सावरकर एयरपोर्ट है, अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। हम बात करें आगे, वहीं शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट चंडीगढ़ के अंदर है। शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट आपको ध्यान रखना है कि शहीद भगत सिंह पंजाब के थे, तो उस हिसाब से चंडीगढ़ में होगा। हम बात करें वीर सावरकर की एयरपोर्ट की, तो दोस्तों अंडमान निकोबार जो लोग घूमने जाते हैं तो वहां पे जो फ्लाइट उतरती है आपकी, तो वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पे ही उतरती है। हम आगे बात करते हैं विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अनुसार कोविड 19 और अन्य इन्फ्लुएंजा की चुनौतियों से निपटने की क्षमता किसमें है? तो दोस्तों वो है मशरूम में। दोस्तों मशरूम जो होती है आपकी खाने की जो सब्जी भी बनती है उसकी, और मशरूम जो होती है उसके अंदर कोविड 19 और अन्य जो इन्फ्लुएंजा रोग जो होते हैं आपके, उनसे निपटने की चुनौती जो है क्षमता है। तो ये मशरूम है, इसमें खांसी और जुकाम लड़ने की क्षमता है। खांसी और जुकाम से मशरूम आपको खानी चाहिए सर्दियों में, क्योंकि खांसी और जुकाम नहीं होते। गाजर में दोस्तों बी कैरोटीन नामक पाया जाता है। अब देखो हमारा तो पढ़ने का तरीका है करंट अफेयर, उसके अंदर हम जो है साथ साथ जो भी हमारे दिमाग में चीजें आती है वो मैं लिख देता हूँ और उसके बाद में हम जो है समग्र अध्ययन करते हैं। तो अब आपका जैसे देखो एक फैक्ट ये था कि मशरूम के अंदर जो है होती है, उसके बाद हम देखो दो तीन फैक्ट और कवर करेंगे कि गाजर में बी कैरोटीन पाया जाता है, टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल को कल बताया था मैंने, और आंवले के अंदर विटामिन सी पाया जाता है दोस्तों, और विटामिन डी को हार्मोन भी कहते हैं। विटामिन डी को क्या कहते हैं? हार्मोन भी कहते हैं दोस्तों। अब हम आगे चलते हैं कि हाल ही में ड्रोन मिशन, हाल ही में ड्रोन मिशन जो है आपके प्रारंभ करने की मंजूरी किसे दी है? आईआईटी बॉम्बे को ड्रोन मिशन स्टार्ट करने की जो है परमिशन दे दी गई है। एकनाथ शिंदे जो है कौन है? एकनाथ शिंदे वहां के सीएम है अभी वर्तमान में। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में पहला जो है फर्स्ट कौन आया था? महाराष्ट्र। सैंतीसवें जो राष्ट्रीय खेल हुए थे उसमें पहले नंबर पे स्थान आया था महाराष्ट्र का। जीडीपी मामले में भारत में शीर्ष राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र। जीडीपी के मामले में जीडीपी सबसे ज्यादा किस राज्य की है? वो है आपके दोस्तों महाराष्ट्र की, और सेकंड नंबर पे आता है आपके यूपी। पहले नंबर पे जीडीपी के नंबर से अगर देखा है हम देखा जाए तो जीडीपी सबसे ज्यादा किसकी है दोस्तों? महाराष्ट्र की है। सेकंड नंबर पे आपकी यूपी की। हम आगे बात करते हैं कृष्णा नदी का उद्गम जो है महाबलेश्वर महाराष्ट्र से ही होता है। गोदावरी नदी का जो उद्गम है त्र्यंबक की पहाड़ी नासिक से होता है, ये भी दोस्तों महाराष्ट्र में ही है। तो महाराष्ट्र बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नेचर की वजह से भी और आपके जीडीपी की दृष्टि से भी। दोस्तों देश की पहली पनडुब्बी पर्यटन कहाँ प्रारंभ की जाएगी? आपने अखबार में पढ़ा होगा कि गुजरात में जो है द्वारका जो नगरी है, द्वारिका जो पानी के अंदर डूब गई है, समुद्र में डूब गई है, तो उसको दिखाया जाएगा दोस्तों। बिल्कुल हाँ, पानी के अंदर ले जाकर पनडुब्बी के अंदर आपको बैठाया जाएगा और पनडुब्बी के अंदर बैठाने के बाद आपको द्वारिका जो है वो शहर घुमाया जाएगा पूरा पानी के अंदर। ये एक समुद्रयान मिशन होगा और आप ये मानो कि ये मानो कि मतलब वहां क्या नज़ारे हम देखने को मिलेंगे। पर्यटन की दृष्टि से ये बहुत ही शानदार जो है जो है नवाचार है ये हमारे जो भारत सरकार का पर्यटन विभाग है, बहुत ही शानदार जो नवाचार है। आप दोस्तों कितना रेवेन्यू जनरेट होगा, कितने लोग घूमेंगे और कितना मजा आने वाला है, एडवेंचर भरी ये टिप होगी कि आप दो से ढाई घंटे मतलब आप सबमरीन के अंदर, समुद्र के अंदर घूम रहे हो, सोच के देखिए एक बार, तो बहुत ही शानदार जो है ये। अब अब ये जरूर है कि आज की जो है रेट जो है बहुत ज़्यादा महंगी हो सकती है, क्योंकि शुरू शुरू में देखो इनिशियली क्या होता है, बाकी तो आप भी घूम के आना, मैं भी घूम के आऊँगा। भारत की परमाणु संचालित सर्वनिर्मित स्वनिर्मित पनडुब्बी, भारत की परमाणु से संचालित स्वनिर्मित वो है आईएनएस अरिहंत। दोस्तों आईएनएस अरिहंत जो है स्वनिर्मित है। अब हम बात करें प्रोजेक्ट 75, तो दोस्तों प्रोजेक्ट 75 की हम बात करें जो पनडुब्बियों को जो है हमारे पनडुब्बियों को बनाने को लेकर जो है ये छह पनडुब्बियां इसमें बनी है, INS Kalvari, INS Khanderi, INS Karanj, INS Vela, INS Vagir और आईएनएस बागसीर। तो कलवरी, खांडेरी, करंज, ट्रिपल के और ट्रिपल वी, बागेरी, वेला और बागसीर। ठीक है दोस्तों, तो आईएनएस प्रोजेक्ट के अंदर नहीं है निम्न में से, तो ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए हमें छह ध्यान रखनी है, triple K triple B, triple K triple B. तो कलवरी, खांडेरी, करंज, कलवेरी, खांडेरी, करंज, वेला और आपके बागीर और बागसीर। हाल ही में अर्धसैनिक बलों के आधारिक संचार और दस्तावेज साझा करने के लिए कौन सा एवं विकसित किया गया है, कौन सा ऐप विकसित किया गया है दोस्तों, वो है सेंट्स ऐप। हाल ही में अर्धसैनिक बलों के आधिकारिक संचार और दस्तावेजों को साझा करने के लिए एक ऐप, एक जो ऐप है उसका डेवलपमेंट किया गया, उसका नाम है सेंट्स ऐप। क्या है दोस्तों? सेंट्स ऐप। थोड़ी सी ऐप की जानकारी कर लेते हैं कि इनकोर ऐप और सी विजिल ऐप क्या है। तो यह चुनाव आयोग, केंद्रीय निर्वाचन आयोग द्वारा लॉन्च किया गया है। जब भी कोई भी आचार संहिता की उल्लंघन करता है तो सी विजिल ऐप पे जो है आप कंप्लेन करवा सकते हैं और उसके खिलाफ शिकायत कर सकते हैं, कोई भी आचार संहिता का उल्लंघन करता हुआ पाया जाता है तो। सुस्वागतम पोर्टल जो है सुप्रीम कोर्ट ने, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने शुरू किया है। और हम बात करें सारथी ऐप जो है सेबी ने स्टार्ट किया है सारथी ऐप, और प्रोजेक्ट कुशा जो है डीआरडीओ ने शुरू किया है। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोजेक्ट कुशा, सारथी ऐप, सुस्वागतम है पोर्टल, इनकोर ऐप और सी विजिल ऐप जो है आपके निर्वाचन आयोग द्वारा है। सेंट्स ऐप आपके अर्धसैनिक बलों की आधिकारिक संचार और दस्तावेज को साझा करने के लिए बनाया गया है। हम बात करें सुस्वागतम ऐप की तो माननीय सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये पोर्टल है। और सारथी ऐप जो है आपके सेबी, ठीक है, सेबी की हम बात करें तो आप शेयर मार्केट देखा होगा आपने, शेयर मार्केट को जो रेगुलेशन करने वाली संस्था है वो है सेबी। सेबी के बारे में अलग से हम चर्चा करेंगे बहुत थोड़ा सा, है ना। और सारथी ऐप इसके अंदर ये ध्यान रखना है बस अभी अपन को। प्रोजेक्ट कुशा जो है डीआरडीओ का, ठीक है दोस्तों। आगे हम देखते हैं उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ धनखड़।
जगदीप धनखड़, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ पांडिचेरी विश्वविद्यालय के चांसलर के रूप में नियुक्त हुए हैं दोस्तों। इंपॉर्टेंट है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये है जगदीप धनखड़ साहब जो उपराष्ट्रपति अभी हाल ही में काफी जो है ये चर्चा में भी रहे थे। क्यों रहे थे आपको सबको पता है कि जो है विपक्ष को, विपक्ष के लोगों ने इनकी मिमिक्री की थी और उन्होंने एक सदन से बाहर निकाल दिया था, काफी ये मामला था उठा था। तो हम तो बात करते हैं केवल जगदीप धनखड़ साहब जो कि पांडिचेरी विश्वविद्यालय के चांसलर बने हैं और इनके रूप में ये नियुक्ति हुई है। ठीक है दोस्तों, तो अभी के लिए इतना ही करंट अफेयर, और बाकी हम कल देखेंगे। और हम दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। आपके लिए बहुत ही शानदार वाली जो है मैं वीडियो लेकर आया हूँ। आपको भी पढ़ के लग रहा होगा कि देखो सीरियसली तैयारी करने वाले बच्चे हैं वही पूरा वीडियो देखते हैं, बाकी तो सब टाइम पास करने आते हैं। तो अपन को उन जैसा नहीं बनना है और इसलिए उनका सिलेक्शन होता नहीं है। सिलेक्शन उनका ही होता है कि जो 10 मिनट को तो कम से कम डेली करंट अफेयर के निकाल सकता है। ये वीडियो 10 मिनट से बड़ा है नहीं। और इसके साथ साथ मैं आपको अगर जूनियर अकाउंटेंट की किसी भी सब्जेक्ट की तैयारी करनी है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता दो, मैं उसके लिए अलग से क्लासें लगा दूंगा या करंट अफेयर आपके लिए ला दूंगा या फिर आपके लिए ऑब्जेक्टिव ला दूंगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करवा देना और वीडियो को शेयर भी कर देना, और आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, कुछ भी कैसे भी करो चैनल को बस सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। और एक अलग से सूचना दे रहा हूं मैं आपको, इस वीडियो के बाद में मैं एक वीडियो अपलोड करने वाला हूं और उसके अंदर है जूनियर अकाउंटेंट या कोई सी भी एग्जाम हो, हमें जो है पेपर सोल्व करने का तरीका क्या होता है, दूसरा हमें ओएमआर भरने का तरीका क्या होता है, तीसरा हमें ओएमआर जो है जो मतलब पेपर का जो एग्जाम का जो पैटर्न होता है चार ऑप्शन वाला, तो चार ऑप्शन में हमें रिस्क कहाँ लेनी है कहाँ नहीं लेनी है, हमें पूरी जो है चर्चा करने वाले हैं उसके वीडियो के अंदर। तो दोस्तों और Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, इसकी पीडीएफ में मैं आपको डाल दूंगा, Government Guru 2.0 करके तो Telegram चैनल है मेरा, मैं आपका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।